है ही, लेकिन साथ ही साथ चीनी या गन्ने पर भी आज ब्रेकिंग न्यूज निकलती हुई नजर आई है और सरकार गन्ने की FRP बढ़ा सकती है, ऐसा सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक है। ये बढ़ोतरी अब तक की सबसे ज्यादा रह सकती है और बहुत ही अनटाइमली भी रह सकती है, क्योंकि यूजुअली FRP यहां पर फरवरी मार्च में तो नहीं बढ़ाया जाता। मेरे साथ जुड़ रहे हैं मेरे सहयोगी लक्ष्मण रॉय, जो ये खबर भी लेकर आए थे। लक्ष्मण, ethanol पर तो चर्चा चली रही है और अब यहाँ पर गन्ने की FRP बढ़ाने पर भी बातचीत हो रही है। कैसे देखते हैं आप इसे, कितनी बढ़त की एक्सपेक्टेशन है और क्या कैबिनेट इसका फैसला आज ही ले सकती है?
देखिए, सबसे पहले बात तथ्यों की करें तो आज शाम में साढ़े सात बजे कैबिनेट और cabinet committee on economic affairs CCA की बैठक होने वाली है और बहुत हद तक संभावना है, जो सूत्रों से मुझे जानकारी मिली है कि इस सीसीए की बैठक में सरकार गन्ने की FRP बढ़ाने के प्रस्ताव पर विचार कर सकती है और अगर सहमति बनी तो इसको अंतिम मंजूरी दी जा सकती है। जी हां, आपने बिल्कुल सही कहा कि आमतौर पर जैसे पिछले साल की बात करें तो जून में जाकर के सरकार ने FRP तय किया था, लेकिन इस बार सरकार अभी FRP तय कर सकती है और ये FRP में जो बढ़ोतरी है वो तीन सौ पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल से बढ़ा करके तीन सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल किया जा सकता है और तीन सौ पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल उस गन्ने की FRP थी जो सरकार ने पिछली बार तय किया था, जिसका रिकवरी रेट 10.25% है, यानी एक क्विंटल चीनी में 10.25 केजी अगर चीनी निकलती है उसको 10.25% रिकवरी रेट कहते हैं और अगर उससे कम रिकवरी होती है तो फिर उसकी कीमत कम होती है। अब यहाँ पे देखने वाली बात यह होगी कि दस सौ पंद्रह से बढ़ा के दस, तीन सौ पंद्रह से बढ़ा के तीन सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल किया जाता है तो क्या रिकवरी रेट 10.25 ही रखा जाता है? अगर ये रखा जाता है तो चीनी मिलों के लिए थोड़ी सी मुश्किल वाली बात होगी। अगर रिकवरी रेट बढ़ा दिया जाता है तब चीनी मिलों पर बहुत ज़्यादा इसका उल्टा असर नहीं पड़ेगा और इस फैसले से कह सकते हैं कि करोड़ों किसानों को काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा। और ऐसे वक्त में फैसला लिया जा रहा है जब किसान आंदोलन तेज होता हुआ दिख रहा है और इससे किसानों को एक तोहफे के तौर पर पेश किया जा सकता है ताकि किसान जो आंदोलन के उतारू हैं उनको थोड़ा सा एक राहत मिले।
एब्सोल्युटली लक्ष्मण, जो चीज़ें हम यहाँ पर इंडस्ट्री से सुनते हुए नजर आ रहे हैं वो ये है कि शायद सरकार इसलिए कर रही है, इस प्रेशर में कर रही है कि जो यूपी के केन के जो गन्ने के किसान हैं वो भी इस एजिटेशन में यहाँ पर जुड़ते हुए नजर ना आए। आप ऑफ कोर्स जो सोर्सेज के थ्रू खबर है वो तो है ही, और जैसे आपने कहा आज शाम तक क्लियर भी हो जाएगा, लेकिन आ, आप क्या सुन रहे हैं अपने आ, सर्कल से कि क्या ये ज़्यादा पॉलिटिकली ड्रिवन मूव है?
देखिए, दोनों चीजें हैं, पॉलिटिकली ड्रिवन मूड भी है, मूव भी है और एक इसके पीछे सोच भी है। पॉलिटिकली ड्रिवन में आपने बिल्कुल सही कहा कि अभी जितने भी किसान आंदोलन पर हैं वो खास तौर से पंजाब के किसान हैं, कुछ हद तक हरियाणा के किसान हैं। यूपी के किसान अभी तक इस आंदोलन में शामिल नहीं हुए हैं, तो वो अब शामिल होने के लिए ज़्यादा उत्सुक ना हो, आतुर ना हो, शामिल ना हो, इसके लिए एक बड़ा फैसला होगा और गन्ने की FRP बढ़ाई जाती है, क्योंकि अब तक के सबसे ज़्यादा जो FRP में बढ़ोतरी होगी उनमें से एक बढ़ोतरी इसे माना जाएगा। तो गन्ना किसानों के लिए यूपी बेल्ट के जो किसान के, गन्ना के बेल्ट के जो किसान हैं उनके लिए राहत की खबर होगी। दूसरी बात यह है कि सरकार को अलग-अलग कॉर्नर से जो जानकारी मिले उसके मुताबिक कैरी ओवर स्टॉक जो है चीनी का अगले साल के लिए भी कम हो सकता है। तो सरकार समय से पहले गन्ने की FRP बढ़ा करके गन्ना किसानों को एक आश्वस्त करना चाहती है कि आपने गन्ने की खेती अगर अभी कर दी तो आपको बेहतर कीमत मिलेगा। अगर गन्ने का उत्पादन बढ़ता है तो जाहिर तौर पर चीनी का उत्पादन बढ़ेगा और जो ये आशंका है कि कैरी ओवर स्टॉक जो है वो कम होगा तो उस आशंका को खारिज कर सकेगी सरकार और चीनी की बढ़ती कीमतों की जो आशंका है अगले साल भी उस पर सरकार लगाम लगा सकेगी। तो इसके पीछे एक आर्थिक सोच भी है।
एब्सोल्युटली, जैसे आपने कहा कि लोअर केन प्लांटेशन की बातचीत यहाँ पर चल ही रही है, सो इवन एज वो दो मिलियन टन एक्स्ट्रा है एज ऑफ नाउ चीनी कैरी फॉरवर्ड स्टॉक में, जैसे कि कहा गया छह मिलियन टन होने की जरूरत है, आठ मिलियन टन है, लेकिन सरकार कोई बहुत बड़ा फैसला यहाँ पर शायद नहीं लेगी क्योंकि अगली जो फसल है उसकी बुआई भी कम होने की एक्सपेक्टेशन है। तो क्लियरली काफ़ी समझ बूझ कर और शायद समय से पहले और एक अच्छी तरह से स्ट्रैटेजी बनाते हुए हम यहाँ पर कैबिनेट में इसे आता हुआ देखेंगे। लक्ष्मण, एज ऑलवेज बहुत शुक्रिया साथ जुड़ने के लिए। एक ब्रेक का समय है, लौटेंगे तो बात करेंगे सेनकर गोल्ड के लिमिटेड के एमडी एंड सीईओ सुवांकर सेन से। एक्सक्लूसिव बातचीत होगी ये सीएनबीसी आवाज के साथ।
बता दें कि MoneyControl पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को MoneyControl की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।